तो आज की हमारी इस online class में सॉभिक जी के साथ मैं start करने जा रहा हूं अपना एक नया बैस स्टार्ट हुई है और इसमें हम बात कर रहे है एक्सल भी एक्सल एडवांस एक्सल फॉर्मूला तो मैं जानता हूं सॉभिक जी आपको पहले से एक्सल आता है पहले से आपको एक्सल आता है मुझा पता है लेकिन महीं है कि मैं अपनी से फॉर्म करूंगा और आपको हर एक चीज बेसिक इडवांस जिखाऊंगा तो सबसे प्रह तो मैं इस वाद को जानता हूं कि एक्सल का यूज क्या है तो इसको सटिक जवाब होना चाहिए तो उसके लिए हमने कुछ रिशॉर्स किये हुए हैं तो अगर मैं मुटा बटी बता हूं तो तो उस समय क्या था हर कंपीज में होता है वही खाता तो उसी बही खाता को इस टाइल कर दिश्टल कर दिया है तो तो सबसे पहला जो हमारा है ओ है डेटा स्टोरी हैं लेकिन एक्सल में डेटाबेस क्यों क्योंकि एक्सल डेटाबेस की काफी सारे रूल्स और काफी सारे काइटरिया को फुर्फिल नहीं करता है इसकी साइज लिमिट है हलाकि ऐसे दस लाख बुला गया है लेकिन वह मना की एक डेट से दो लाख डालने के बाद फुरा सा प्रॉलम कर देता हैंग नहीं लगता है और दूसरा इसकी डेटा सिक्यूर्टी नहीं कुई जाता हुने पे कर्वत होने के चांसे होते हैं है कि आपने till paper लगा यह पासबर भूल जाए so password रिकवर नहीं होगा लगा फेकर लगाए भी जोड़ाasaल को तोड़ सकता है इसकी फाइल को डिलीट कर सकता है तो इसको हम डेटाबेस की तरह इस्तमाल नहीं कर सकते हैं अब क्वेश्टन यहां पर आता है कि जब डेटा स्टोरेज है और डेटाबेस नहीं बना सकते हैं तो कहां यूज करेंगे तो तीन चीजे हैं पहली चीजे हैं अब मांगे जी आप एकाउंटेंट है तैली पे का टैली बीजी और फीको बगदा पर आप काम करते हैं तो यह आप एक्सल पर डेटा स्टोर करते हैं कौनसी डेटा जैसे की प्रेटिक आप दो रुपे की फोटो स्टेट कराई है अब इसका लेजर तो नहीं क्रिएट लिए नहीं लेकिन एक अफिस की खटेका 10-20,000 करें enkin चेशाब तो रखना परेंगा थिसकी नेयों अब रखते कहा हैं एक्सल एक्सल कि अधर दूसरा SME, SORT PM Interpizer जैसे हम ज़से छोटे लोग हैं जिनके पास दस वी सिजार का इरेटा हो पाता है और बड़बड़ डेटावेस जैसे SAP, PICO, ऐसे ज़से डेटावेस हैं, Square, Oracle, हम और नहीं कर सकते हैं अब यहां दो सवाल चुनने के बाद आपको ध्यामने आएगा कि सब्सक्राइब बड़ी कंपटी में एक्सलाए काम का होगा है बड़ी कंपटी में हम इनलेटिक डेटा को स्टोर करते हैं जैसे माली जी आपको बोला गया कि आप पुरी साल की मंतली रिपोर्ट त्यार करें पुरे साल की मंतली रिपोर्ट तो तो पुरे साल का मंतली डेटा स्टोर करने के लिए आपको बोला गया है मंतली रिपोर्ट बनाने की लिए तो आप पहले अपने जो सॉफ्ट्यर है वहां से पूरे के पूरे साल का डेटा सेल्स डेटा डाउंड लोड करेंगे और जाईसी बात है डाउंडोड करेंगे एक्सल्पी रखेंगे कि मैंने एक रिपोर्ट बनाई है अब रिपोर्ट है इसका डेटा यहां रखा हुआ है क्या है तभी बहुत क्या हुआ है मैं जून के जगा जगा जुलाई से लेट करूं तो पुर्ण कैसे हुआ क्यों कैसे हुआ क्योंकि यह इससे लिंक है हाँ तो हम डेटा स्टोर करते हैं लेकिन मिस्लैनियस ऐसे मी मिस्लैनियस एसे मी एंड क्लेटिक्स देता है अब दूसरा क्या है कैलकुलेशन अब देखिए कैलकुलेशन के लिए मेरे हिसाब से एक्सल के अच्छा कोई सॉफ्टियर ही नहीं है कैलकुलेशन फिल्टू फिल्ड होती है अब यह विए फिल्टू फिल्टू फिल्ड होती है लेकिसे अब जी जिसे मान लिजिए कि मेरे पास एक है कि वार्टर वान प्रटर वान ने कि कर सकते हैं लेकिन आप इसमें अपनी मैथेमेटिकल रूल्स को भी फॉल्व कर सकते हैं जैसे इसका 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 आपने कल्कुलेट किया कि अधर ओल्डेस्ट होगा सर एच एच फॉर से डिवाइड होगा इफॉर्स नहीं अच वहां गलती था है अधर परशन है ऐसी कल्कुलेशन कर सकते हैं तो एक्सल के अंदर में आप जो है कई त्रहीं केकलेश्ब हैं की आप सैलली क्लीकूलेट कर सकते हैं कमीशन इंग कर सकते हैं सेलस कर सकते हैं रिकेकलेश्ण के वह बहुत फ्रीडम राइट का बाद आता है डेटा एक पर रिपर्जेंटेशन आप एक जाएटा इस में जासे कि किसी डेटा से आपको कुईकली एक एक इंफोर्मीट में चाहिए पीछले साल का हमारा इंसेंति और क्या था फटाफ़ पिछले साल का सेल के डेटाल लोगे पीपटेबल लगाओ गया और मस्किल से दो से तीन मिनट्ट या हाइस पांस पेट में इसको निकाल से गए डेटाहिस होता क्या है चले चीछ पुजा आप डेटाहिस इस सबुक्ति से बार सब्सक्राइब है कि हमें कोई इनफर्मेशन चाहिए कि इनफर्मेशन क्यों चाहिए एक डिम्ट नने जानना चाहता हूं कि भाई मैं इस पांस परसंट का इंसरी करेंगे कि भाई जो हमारा मौजुदा सेल है ठीक है ला और जो पांच परसेंटिव देने हम दे रहें उससे हमारा कितना पर्षेंट सेल बहना चाहिए थाकि 5% का इंसेटिव दाब हो जाए था है मार्केट ग्रोथ क्या है अधो कि नॉर्मल सेल कितनी होती है इस सब देखना प्रता है थे देखने की देखते कि यह हम 5 परसेंटिव देने से हमको बेविट हो रहा है तो हम प्लान करते हैं कि चलो 5% करने क्लिए करना पड़ता है अब पता चला कि मैं बुद्या भाई एक हजार सेल करोगे तो मैं करेंद अब चैनल नहीं तो हमारी यह हो गई नहीं कि महांगाई बता मिला है पांच रुपाय जा सकता है ऐसा हमारी गोवर्मेंट करती है कि अ-विए फाजन सेल करों तो पांच परसेंटीव मिले थाजन पॉस्वली नहीं है तो अगर 150 है तो हमें वहां यहां पर 200 या 200 का टारिट दे सकता ताकि जो ने जुनरली असी करते हैं वह 100-800 के बीच में आ जाएंगे करते हैं और यह हम मतलब कि जो डिसीजन लेता है वह नहीं करता है एक सपोर्टिंग इंफ्रमेशन प्रवाइड करते हैं एक माइस का बंदा का काम यहीं होता है कि जो डिसीजन मेकर है उसको सपोर्टिंग अनलेसिज प्रवाइड करें जैसे यह रिपोर्ट पहले में दिखाया था इसी की बात करते हैं ठीक है इसने देखा कि जून उसने देखा कि जून के कस्टमर की सेल ठीक है अब उसको तुम ध्यान में कि मैं जुलाई देखना च अब यहां पर दूसरा आता है रिप्रजेंटेशन अब बहुत सारे सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करने के लिए हम जो है इसका पावर पाइंट यूज़ करते हैं ना सब्सक्राइब अब डाइनमिक रिपोर्ट के लिए पावर पाइंट परफेक्ट नहीं हो जैसे मान लिजीने कि आपने एक एक स्लाइड बनाया जून के सेल्स के लिए इस सारा स्लाइड पर बनाया आपने अब बहुत सब्सक्राइब कि ठीक है मुझे जुलाई का इभी दिखा तो अगर तो आपको फिर से दुबारा फाइल बनाना पड़ेगा सर्थ आपने बना रक्ता है तो बॉस ने के दो फिले ओपन करनी पड़े जार कि ना तो तो से थिक्कत हो सकता है अब बांद इसे कि आप टीम लिडर है और अपने टीम के साथ मीटिंग ले रहे हैं तो फाइल ओपन प्लोज करने में ध्यान बटकता है नो लोगों का लेकिन यहाँ एक्सल में आपको यहाँ पर डॉप डाउन को चेक करना है एवरी मंत का रिपोर्ट यहाँ अप्सक्राइब हो जाएगा इसमें अपने बहुत सारे फार्मिले लगा रख है ठीक है यहां देख रहा है और चौथा जो है सबसे अच्छा यूज है अगर ना हो तो हमें लगता है एक्सल ज़्यूज होगा है इस बाले जहें कि मैंने अपना रिपोर्ट पावर वी आई मे आपको आपके पास पावर वी अई भुगा थारी अगया थो आपके पास पावर्ट नहीं है तो नहीं देख पाएंगे आपको डाउनलोड करना पड़ेग लेकिन अगर किसी अन्वोन पर सब्सक्राइब आपको एक रिपोर्ट बेजनी है तो हम पिरकरते हैं मैंकॉसोफ पता है कि उसके बाद Excel होगा थीक है अगर एक्सल नहीं होगा इसका सब्सक्चूट ओपन वार्ट जी सेंफेनी ऐसे एक्सल विवर ऐसे सॉफ्ट्वेर तो होगा ही होगा एटलिस ओभी नहीं हुआ तो डारेक्ट जीमल से नहीं देख सकता है तो डाउनलोड करने की भी जरूरत नहीं चाहों सेलफोन हो या सिस्टम हो तो अगर यह शेरिंग बना पार्ट नहीं होता तो इन सबों का मतलब नहीं था है समझ कहा है तो हम कह सकते हैं आप सकते हैं कोई और टेकनिकल बंदा पुछता है और अपकल सकते हैं आपके सब्सक्राइब इसके अपने मुझे क्यों बताया तो जैसे कि मैं बताया था कि मैं हर एंगल से डिटेल में परहा था तो एक्सल को भी डिटेल में परहाना जिरूरी था बताना जोरी था जीजी आपको इसमें से कुछ चीजी पता था लेकिन एक फ्लो में आपने जाना और आपको आईडिया लग गिया कि after this learning the Excel में office में क्या करेगा अब question यहाँ पर आता है कि Excel का architecture अब Excel architecture के समझी है कि एक workbook फाइल होता है इसको Excel में workbook कहा जाता है और sheet को worksheet कहा जाता है हर sheet में आपका column and row होते हैं जहां row and column intersect होते हैं उसको cell कहते हैं और कोई भी data cell के अंदर ही store होती है data ग्राफिक्स नहीं अगर कोई ग्राफिक्स इंसर्ट करते हैं जिसे picture हो गया saps हो गया ओर over the cell होता है इसलिए हम graphics को link नहीं कर सकते किसी pictures या किसी saps को link नहीं कर सकते reason क्या है क्योंकि उसकी location नहीं होती है क्योंकि हर एक cell का address होता है जिसे a1 a number colon one number row जिसे यहाँ पर आपने कर से रखा तो c e colon and seven number row तो हर एक cell का एक address होता है अब यहाँ पर question यहाँ पर आता है calculation की बात हम कर रहे थे address में भी जरूरी है जैसे मुझे हर number पर 20 add करता है तो आपने equal price किया इसको select किया और 20 अब मुझे नीचे हर एक cell में करने की जरूरत नहीं है हम उपर करके नीचे जस्ट ड्रैक कर देगे क्योंकि जब भी आप ड्रैक करते हैं तो आपका जो रेफरेंस है और इंक्रीज या डिक्रीज होता है है इंक्रीज करण जैकर के जैसे कि नीचे से उपर कि तरफ चलते हैं जहां से उपर कर चलें पर चलेंकर एंदर टिक्रीज होगा इंक्रीज होगा इंक्रीज फिल्द ठीक है तो एक अच्छा फीचर है नहीं तो माने जिए कि 10 लाक डेटा में आगा आपके एक एक कर लगाना पड़ेगा तो तो काफी टाइम लग जाएगा लेकिन प्रॉलम यहां पर है कि D1 है अब यहां पर 50 एड़ करें मैं चाहते हैं जो यहां पर है वहां पर D50 को एड़ करें एक वाल हम इसको जाते हैं प्लास 50 आगया लेकिन जब मैं इसको नीजे ड्रैक करूँगा तो चेंज हो जाएगा नहीं जो है एटू हो गया होना था चाहिए इस पर D1 D2 हो गया अब यहां पर प्रॉलम हो गया मैं चाहते हो D2 D1 फिक्स रहे D2 D3 ना हो तो उस केसे इसको हम अब्सलूट करते अब्सलूट कॉंस या फ्रीज कर दिया है फ्रीज कर दिया हमने डॉलर का साइन उसके आगे लगा दिया फिर नीचे के तरब हम ड्रैक करेंगे तो देखिए हमारा D1 फिक्स है बश्ता यह फिरेक्स की हर एड्रेस का दो पार्ट होता है 1 रो औन कॉलम जो जो खो परेक्डção करेक्टर में इसको नमबर होता है उसको रो मांदिया जिसको करनाा है उसको आगे तौर लगा तो अभी जो मिने रो के नंबर के आगे, रो के रो के डॉलर लगाया है. तो यहाँ में दे की क्या है? टॉप टू बॉटम. हमने ड्रैग किया, ठीक था. तकि जैसे लेफ्ट टु राइट करेंगे तो देखेंगे कि आपका डी जो है ई बन जाएगा. क्यों को कि हम्ने अगे डी क्या आगे डॉलर नहीं लगाया तो आप अपने रिक्वार्मेंट सीज़ डॉलर साइन वह एफ़ोर से भी लग जाता है न न तो यहां F4 से लगाते हो तो shortcut होता है लेकि दोनों में लगता है ना फिरो मतलब दोनों में लगेगा क्यों मतलब सार, row and column दोनों में लगेगा इबाद करके बताएंगे सार देखे, F4 किया? लगा? अब मुझे माल लेजिए, D का आगे नहीं चाहिए तो मैं एक बार और F4 करोगा मुझे ओन का आगे नहीं चाहिए तो यहां पर D का आगे चाहिए यहां पर F4 लगेगा अच्छा मैं समझ गया मैं समझ गया आप बोल रहे हैं कि F4 लगेगा लगाता है देखे, हर सिक्षरशन में हमें दोनों के आगे डालर नहीं चाहिए होता है नहीं फरक क्या है सर एक के आगे डालर और दो के आगे डालर का क्या फरक है? मैं आपको फरक लिखाता हूं चलीए झाल झाल प्राइजेज है ठीक है कि पचासी जो है हंडेड उपिस की इसाफ से बेचा गया है यहां पर चाहिए इमाउंट क्या चाहिए इमाउंट मालेजे कि मैंने इसको स्रेक्ट किया और इसको मल्टिप्लाई गिया इससे हंडेड से कर दिया सब्सक्राइज अब मैं इसको आगे पीछे सब पर अप्लाई करना चाहता है अब मैंने इसको नीचे ड्रैग किया तो क्या होगा जो हमारा प्राइज हंडेड था अब वो पचाशाशी सो आगिया समझे मुझे क्या कर आप यहां पर मुझे रोग के आगे और लगाना होगा फोर के आगे अब इसको मैं आप नीचे ड्रैग करेंगे तो आप सही है लेकिन जैसे में इसको इधर ड्रैग करूंगा यह जो है हमारा बी बन गया कि मुझे रहेगा अब यहां मुझे जो एक फिरीज कर सकता कि 5 को फिरीज करोंगा सब 85 जाएगा ना हम इसको आगे पर नीचे ड्रैग कर तो आप देखिए यहां पर यह दुनों किनेक्ट है यह दुनों है एक बार सर एक बार किसी एक सेल पर जाके छोड़ दीजिए एक बार चलिए मैं दुबारा बताता हूं देखिए हमने क्या किया 85 x 100 किया माने 55 x B4 राइट मुझे नीचे के तरफ ड्रैक करना है तो यहां पर हमारा जो बी फोर जह है वह हमारा कि आगे डॉलर लगा देंगे कि मुझे यहां भी करना इधर करना तो दी के लगा देंगे तो फिर वो सी नहीं ले पाएगा डी नहीं ले पाएगा इनले लिपाएगा में अब को इसलिए हमने सिर्फ वोड का अगे डॉल लगा आज यहाँ पे हमारे के आगे डॉल लगाना हो क्योंकि जब करूए करूंगा तो बी जब सी ओगा ए भी तो बी हो जाएगा हमारी पांटीत ही तो फिक्स लाइन में है इसलिए हम सिर्फ एक आगे तो कि अब क्या होगा कि जब मैं आगे यहां रेक्ट किया देखिए फिक्स है ठीक है और नीचे भी ठीक है अब इसमें हमने सिस्ट एको एवन को फ्रीज किया हुआ एफाइब को नहीं को कि मैं नीचे ड्रेक्ट करूं तो 56789 बने यहां पर कॉलम फिक्स जाइए और वहाँ पर फिक्स जाहिए उसकेश में आप क्या करेंगे कि आप क्या है यहां पर 10 पर्शिंट का कमीशन है अब मुझे इसमें सब को 10 पर्शिंट से मल्टिप्लाइ और करना इंट व्राइकेट में राखिए ठीक है तेन परसंसे अब टेन परसंसा आश्की अब आफ़ाना फिक्स रो के भी और कॉलम पर ही ना बी टू को ना में बी सी करना है ना बीडी करना है समझे हैं तो इसको दोनों तरफ दोहर लगा दें एक फोर्स ते में लगा दिया दोनों तरफ दोहर लगा दिया अब मैं इसको नीचे आगे पीछे द्रैक हो भी कर सकते ना आपने स्टार्टिंग के क्लास में बताया था इंटू 10 परसेंट की इंटू करके करके अब पर वालू ने यह बद करके बताएं ना वह मल्टिप्लाइ वाला इसको कॉपिख या को सेलेग किया कि और हुआ पेस्ट मम पक कर दिया म § है एह पहले आपने स्क्रिकल की किया ना सर्व ए इन परसंट परसंट का पर चिंदा बढ़ना पराऊंगा पेस्टेस्ट पेसल का बाठ इसको पूरी तरह समझ रहा था तो इसमें कैसा है कि अच्छा मैं समझ गया तो ऊपर अगर 10% तो यहां वैलू चेंज नहीं होगा यहां वैलू चेंज करना परेंगा हाँ ठीक है सर समझ गया मैं थेंक्यू जर अब बात आती है हमारी health and support पहली क्लास में इसी बता रहा हूं जैसे किसी features के बारे में आपको जानगा है आप उस पर cursor रखेंगे तो उसका short loads मिल जाए और उसी में जब में more दीख रहा है ना इसमें क्लिक करेंगे तो यहां पर आपका option आए यहां पर उसकी health support पर पूरी डिटेल आजाए कि क्या कि जर्णली लोग क्या करते हैं कि Google पर जाकर search करते हैं बट Google की गई हर एक information correct नहीं होती है क्योंकि वहां पर हम जैसे आप इसे लोग आर्टिकल एंड इसमें website में डालते हैं इसलिए मैं सब को search करता हूं कि कुछ भी डूना हो तो पहले आप Excel help पी डूने कुरा नीचे हैं के सब्सक्राइब कर सकते हैं जैसे कि माल लीजिए मुझे इसमें shortcut चाहिए कुछ भी कर सकते हैं एक्सल में shortcut क्या क्या है है कि वो shortcut in Excel हो गया है यह देखे सारे shortcuts आगया कि इसमें एक बार अपने हिसाफ सब पहन लिजेगा ठीक है ठीक है फिर आता है लिमिट्स एक्सल में एक्सल की किस फीचर की क्या limitation है अब सर्च कीजिए यहां दिख जाएगा एक्सलिकेशन लिमिट्स तो आप जो है इसको सर्च करने के लिए एक्सल हेल्फ क्या जाएगा अब जो सर्च करना है सर्च कीजिए इसके इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए क्योंकि 2007 के बाद यतने भी अबर्जन्स आया है सबका जो एक्सल हेल्फ है और इंटरनेट के चलता है ओन्नाइन है तो अगला जो आपको काम करना दो चीज़ा आपको पढ़ना है तीसरा है आपको जब फाइल में न्यू पे क्लिक करते हैं न तो बहुत में टैंपलेट्स आते हैं तो इससे 10-20 टैंपलेट्स को रिव्यू किजिए इससे क्या होगा कि आपको आइडिया लगेगा कि हम किसकी सतरह की रिपोर्ट्स एंफॉर्मर्स बना सकते हैं एक्सल में जैसे आप आवन करिदने जाते हैं या फिर आप माइक्रोगे जाते हैं तो उसके साथ आपको एक यूजर मेनुल मिलता है जिसमें बहुत सारे रेसिपी की लिस्ट हो अगली क्लास में हम फाइल विनुबार को कवर करें